ram के ये गुण, अगर हमें उसे कम शब्दों में कहना हो, अपनी जनता की खुशहाली के लिए उनका समर्पण असीम था।
Qualities of Rama and his passion for the well-being of his people was limitless to a point of self-sacrifice,
वो खुद की कुर्बानी देने को भी तैयार थे। इस बात की बहुत प्रशंसा की गई है Ramayana के माध्यम से।
utilized in so many ways. So essentially, absolute passion for everything, total dispassion for myself.
तो मूल रूप से हर चीज के प्रति पूरा जुनून, खुद के प्रति पूरी अनासक्ति, वो इसी के प्रतीक हैं।
This is encapsulates
मुझे लगता है कि सभी इंसानों को इस गुण का अनुसरण करना चाहिए, वो चाहे जहां भी हों।
this quality
वायरस ये देखने के लिए आपकी परीक्षा ले रहा है कि आप खुद के प्रति कितने अनासक्त हैं और हर दूसरे जीवन के प्रति आपके अंदर कितना जुनून है।
do about yourself.
वायरस जांच रहा है। बचने का कोई रास्ता नहीं है। आप खुद को मूर्ख नहीं बना सकते।
Out of it, this happened in Texas.
Texas में ऐसा हुआ। FBI का एक ऑफिसर,
From the FBI,
क्योंकि उन्हें शक था कि लोग शायद गैर कानूनी, कुछ समय पहले जब marijuana वगैरह उगाना गैर कानूनी था, लोग उसे उगा रहे हैं और पैसा कमा रहे हैं।
illegal out of it.
तो एक ऑफिसर एक बड़े से खेत में पहुंचा।
So one officer,
वहां एक आदमी था जो 70 साल से ज्यादा उम्र का था, लेकिन वो एक मजबूत और मेहनती आदमी था।
and he to come and
officer ने कहा, मैं तुम्हारे खेत की जांच करने आया हूं कि कहीं तुम गैर कानूनी और भ्रम पैदा करने वाले पौधे तो नहीं उगा रहे।
plants.
उस बुजुर्ग व्यक्ति ने कहा, नहीं, हम वैसा कुछ भी नहीं उगा रहे, हमारे पास सिर्फ कुछ गाय बैल वगैरह है, लेकिन कुछ भी गैर कानूनी नहीं है। नहीं नहीं, मुझे जांच करनी है। उसने कहा, ठीक है, आप जहां चाहे वहां जांच कर लीजिए, सिर्फ उस एक जगह को छोड़कर। उसने ऑफिसर को खेत के एक हिस्से की ओर इशारा करके कहा, बस वहां मत जाइएगा। ऑफिसर का पारा चढ़ गया। तुम मुझे बता रहे हो कि मुझे कहाँ जाना चाहिए और कहाँ नहीं जाना चाहिए? तुम जानते हो मैं कौन हूं? और उसने अपना बैच निकाल लिया। FBI, मैं FBI से हूं, मैं सीनियर इन्वेस्टिगेटर हूं। तुम मुझे बता रहे हो कि मुझे कहाँ जाना चाहिए और कहाँ नहीं? इस बैच के साथ मैं जहां जाना चाहूं वहां जा सकता हूं। बुजुर्ग व्यक्ति ने कहा, ठीक है, माफ कीजिए, आप जहां चाहे वहां जा सकते हैं। फिर कुछ समय के बाद बुजुर्ग व्यक्ति को बेतहाशा चिल्लाने की आवाज सुनाई दी उस दिशा से जहां पर खेत का वो वाला हिस्सा था। फिर उसने देखा तो वहां ऑफिसर अपनी जान बचाने के लिए दौड़ रहा था और एक बड़ा सा सांड उसका पीछा कर रहा था। फिर बुजुर्ग व्यक्ति दौड़कर बाड़े के पास आया और बाड़े पर खड़े होकर बोला, उसे अपना बैज दिखाओ, उसे अपना बैज दिखाओ। कृपया वायरस के सामने अपनी उपाधियां मत दिखाइए, ये कोई भेदभाव नहीं करता।